दिडियू लो, सारालिखान आनिमल में कास्ट होने वाली थी? आनिमल से रिजेक्ट हुई थी सारालिखान So guys, आनिमल का नाम हर जगे हैं लोग मूवी पर बात करते नहीं तक रहे हैं कास कर फिल्म की भावी तूपर Well, अगर हम आपको कहें कि initially animal की इतनी बड़ी cast में एक और नाम था तो वो है सारा अलिखान जी हां, well according to report सारा अलिखान animal का part होने वाली थी बट फिर उन्हें reject कर दिया गया well ऐसे तो struggling के मामले में हमेशा अनन्या पांडे का नाम होता है बट यहां हमें दिख रहा है सारा अलिखान का struggle जहां हमें पता चला है कि वो animal का part होने वाली थी for role of त्रिप्ती दिम्री, यानि कि Zoya famously भावी too but सारा को role नहीं मिला and she was rejected animal की diverse cast पर ही आए तो रनबीर कपूर as animals तो लोगों का दलजरी थी रहे है अनिल कपूर as रनबी's father भी सबको पसंद आ रहे है वेराज Lord Bobby के तो क्या ही कहने वो तो पूरा internet पागल कर चुके है Lord Bobby दोल के अलावा एक और character अनाक्टर है जिससे सब ने पसंद किया है वो है film की Zoya जुसका role play किया त्रिप्ती डिम्री ने वो जोया और त्रिप्ती दोनों को ही काफी फ्यार मिल रहा है और भावी 2 के इस instant classic role में क्या आप सारा लिखान को देख पा रहे हो नहीं ना हम भी नहीं देख पा रहे हैं यहीं शायद हुआ होगा makers के साथ भी जिसके बाद जोया के role के लिए सारा हुई अनिमल में famous होने से पहले त्रिप्ती ने कई अच्छी फिल्म्स में काम भी किया है राइट फ्रम डेब्यू इन इम्तियास अली रुटन लेला मजनू जिसके बाद उन्होंने अन्वीता दत के साथ बुल-बुल और कला में काम किया है अनिमल से उन्हें जो फेम मिल रहा है वो तो आप और हम देखी रहे है और यही वज़े है कि त्रिप्ती का इंस्टाग्राम जो की 1,000,000 भी नहीं था अब 3,000,000 पर है और अब यह है पावर स्मॉल रोल बिग इंपक का वेल आपने अगर अनिमल देखी है तो आपको त्रिप्ती दिमरी का रोल कैसा लगा हमेने जी कमें स्क्षिन में जरू बताएं और फूमोस शुर्टिस अप्टेश अप्टेश दो फॉल्वापीज